हेलो कैडेट्स, कैसे हो आप लोग? Welcome to the fourth lecture of your seventeenth chapter that is measurement. तो पिछले क्लास में अपन ने लेंथ और वेट की बात कर ली थी, आज की क्लास में अपन को टाइम की बात करनी है। चलो तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। टाइम, टाइम एक ऐसी क्वांटिटी है जो अपन को ये बताता है कि किसी चीज में कितनी देरी लगी या कोई चीज कितनी जल्दी हो गया। यस, क्या जरूरत है, मैंने आपको बताया था कि क्यों जरूरी है, कि नहीं? नहीं तो आप किसी को वेट करा लोगे, बहुत सारी चीजें हैं, आपका कोई भी सिस्टम नहीं चलेगा, आपका जो ये अभी चलता है ट्रेन का सिस्टम हो गया, टाइमिंग होती है, बस की टाइमिंग होती है, सब सब कुछ डिस्टर्ब हो जाएगा अगर टाइम क्वांटिटी ना हो तो। तो आपको पता है कि कितना इंपॉर्टेंट है टाइम की क्वांटिटी भी। तो टाइम जो है वो एक ऐसी क्वांटिटी है जो आपको ये बताता है कि कोई भी चीज में कितना इंटरवल लगा, कितना टाइम लगा, कितना समय लगा, ज्यादा समय लगा, कम समय लगा, ठीक है, कोई चीज कितनी धीरे हुई, कोई चीज कितनी तेज हुई, इस बारे में कौन बताता है? टाइम। तो टाइम के कुछ यूनिट जो आपको मालूम है, मिनट्स, आवर्स और सेकेंड। रोज सुनते हो भैया, टाइम देखते हो एग्जाम में, अरे भाई भाई बहुत कम टाइम बचा है, दस मिनट बचा है, पांच मिनट बचा है, है कि नहीं? आपका एग्जाम खत्म होने वाला रहता है तो टीचर आके बोलते हैं only ten minutes left, please tie your answer sheets, है कि नहीं? तो आपको मालूम है मिनट्स, आवर्स, सेकेंड ही सुने हो, डे भी सुने हो, एक दिन, दो दिन, चार दिन, वीक भी सुने हो, ईयर भी सुने हो, मंथ भी सुने हो। तो इसमें टाइम की जो क्वांटिटी है ना सारी सुनी हुई है आपकी, सब चीज। भले ही मैं मानता हूं डेसीमीटर और ये सब नहीं सुने होंगे, हेक्टोमीटर ये सब नहीं थी आपके लिए, बट उसको भी मैंने आपके लिए एकदम इजी बना दिया। वैसे ही ये सारी क्वांटिटी आप सुने हुए हैं और आपको तो इनके बीच में रिश्ता भी मालूम है। चलो लेकिन मैं एक बार और आपको इन सब का रिश्ता बता देता हूं और फिर इनके ऊपर अपन कुछ क्वेश्चंस करेंगे। देखो 60 सेकेंड्स मिलके एक मिनट, एक मिनट में कितने होते हैं? 60 सेकेंड्स, याद रखना 60 सेकेंड्स मतलब पूरा एक चक्कर, एक चक्कर में अपन एक पूरे रिवॉल्यूशन को अपन ने कितने में बांटा है? 60 में बांटा है। यस, तो पूरा एक चक्कर काटता है जब सेकेंड वाला, सेकेंड वाला हैंड कौन सा होता है? एकदम पतला सा और एकदम बड़ा सा। यस, तो जब भी सेकेंड वाला जो आपका हैंड है वो पूरा एक चक्कर काटता है, मतलब कि 60 सेकेंड्स होते हैं, 60 सेकेंड्स होते हैं, 60 सेकेंड्स, तो अपन बोलते हैं कि एक मिनट हुई है। ठीक है, अब टोटल पूरा एक चक्कर काटता है कौन सा? मिनट वाला हैंड, तो अपन बोलते हैं एक घंटा हुई है, ये एक आगे बढ़ता है। यस और नो? तो अपन क्या बोलते हैं कि जब ये पूरा मिनट वाला हैंड पूरा एक चक्कर काटेगा, मतलब जब 60 मिनट्स होंगे, 60 मिनट्स होंगे, तो वो आपका एक आवर बनेगा, एक घंटा बनेगा। फिर कितने घंटे मिलके आपका एक दिन बनता है? 24, याद है ना? तो 24 घंटे, 24 आवर्स मिलकर के आपका एक दिन बनेंगे। फिर कितने दिन मिलके आपका एक सप्ताह बनता है? 7 दिन। यस, 7 दिन मिलकर के, 7 डेज मिलकर के आपका एक वीक बनता है। और कितने दिन मिलकर के आपका एक मंथ बनता है? तो आप बोलोगे सर वो तो फिक्स नहीं है, 30, 31 या फरवरी है तो 28, और एक लीप ईयर वाले ने, लीप ईयर वाले में फरवरी में 29, तो 28 से 31 तक, बट जनरली 30 टू 31 डेज मिल करके आपका क्या बनता है? एक मंथ।
ठीक है, ये फिक्स्ड क्वांटिटी नहीं है, एक मंथ कितना लंबा समय है ये फिक्स्ड नहीं है, एक दिन का आगे पीछे हो सकता है, मतलब 30 दिन या थर्टी फर्स्ट दिन या 28 डेज या 29 डेज, तो ये फिक्स्ड नहीं है, बाकी सब फिक्स्ड है। एक वीक मतलब आपने फिक्स कर दिया, 7 दिन एग्जैक्ट फिक्स है, 1 डे 1 आवर 1 मिनट सब फिक्स्ड है, बस ये वाली क्वांटिटी थोड़ी सी फिक्स्ड नहीं है। अब कितने मंथ मिलकर के एक साल बनता है, तो आप बोलोगे सर 12 मंथ, 12 मंथ मिलकर के एक ईयर बनता है। तो एक ईयर में कितने दिन होते हैं, 365 डेज, याद है ना, 365 डेज होते हैं एक ईयर में। और जो लीप ईयर होता है 4 साल में एक बार जो आता है उसमें एक दिन ज्यादा होता है, फरवरी में 29 डेज होते हैं, तो टोटल 366 डेज मिल करके एक लीप ईयर बनता है, लीप ईयर बनता है, ठीक है। और 100 साल को एक सेंचुरी बोलते हैं, सेंचुरी कंप्लीट, और 10 साल को डेकेड, ठीक है। तो 100 साल को क्या बोलते हैं, एक सेंचुरी। ये आपको कोई डिफिकल्ट नहीं है, रोज सुना हुआ है भैया कितने मिनट में एक घंटा होता है, कितने सेकंड्स में एक मिनट होता है, दिन में कितने घंटे होते हैं, 24 घंटे। दुनिया में रहते हो ना, जिंदा हो ना, तो ये तो पता ही है आपको सब कुछ, फिर भी आपके सामने है, अगर कहीं पर कुछ कंफ्यूजन है तो एक बार देख लो, नोट डाउन कर लो, और क्या अब बच्चे की जान लोगे, ठीक है। चलो तो इसी के ऊपर कुछ क्वेश्चंस हैं, बहुत इजी इजी क्वेश्चंस हैं, 3-4 क्वेश्चंस अपन करेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद अपन इस चैप्टर को एंड करेंगे। नेक्स्ट चैप्टर में अपन एरिया और वॉल्यूम के बारे में पढ़ेंगे। यस, तो जल्दी से क्वेश्चंस करते हैं। पहले आप अटेम्प्ट करो, स्क्रीन को पॉज करो, अटेम्प्ट करो, फिर मैं आपको बताऊंगा। करो, चलो देखो आपको क्या बोला है, which of the following part, इनमें से चारों में से 1 सेकेंड है 1 आवर का, मतलब एक तरीके से आपको क्या करना है, उस सेकेंड को आवर में कन्वर्ट करना है। एक सेकेंड को आपको आवर्स में, एक घंटे में कन्वर्ट करना है, मतलब एक घंटे में नहीं, कितने घंटे होंगे, 1 second equal to how many hours. तो आप बोलोगे सर सेकेंड को मिनट में कन्वर्ट करने के लिए 60 से डिवाइड करते हैं। यस, 60 सेकेंड्स मिलके एक मिनट बनता है। तो आ, मिनट से अगर आपको सेकेंड में कन्वर्ट करना है तो इंटू 60 करना पड़ता है, और अगर सेकेंड से मिनट में करना है तो डिवाइड बाई 60। ये इसलिए बोला अपन ने मैट्रिक सिस्टम नहीं है, 10 और 100 नहीं, यहाँ पर अलग अलग है, 60, 60, 20, 24, 365, 7, अलग अलग है, लेकिन day to day you life में आप इसको सुनते हो तो इजी है, मतलब एज सच आपको अलग से याद करने की जरूरत नहीं है। तो 1 सेकेंड को आपने बोला सर 60 से डिवाइड किया तो आ गया मिनट। अब सर मिनट को कन्वर्ट करना है आवर में, तो सर फिर डिवाइड करना पड़ेगा 60 से। यस, तो फिर एक और 60 से डिवाइड किया तो मतलब 1 अपॉन थ्री सिक्स जीरो जीरो। अब कितना होगा ये? अब आप बोलोगे सर एग्जैक्ट कैसे बताए बिना कैलकुलेटर के, अरे ठीक है चलो एक डॉट लगाया, डेसिमल लगाया तो एक जीरो आया, फिर एक जीरो लगाया तो एक और जीरो, फिर एक जीरो लगाया तो एक और जीरो। क्या अभी भी डिवाइड हो पाएगा? नहीं, 1000 छोटा है 3600 से, तो फिर एक और जीरो लगाओगे तो एक जीरो। अब देखो 3600 टू टाइम्स करोगे तो 7200 हो जाएगा।
थ्री टाइम्स कर दोगे तो वन टेन थाउजेंड से बड़ा हो जाएगा तो टू टाइम्स समथिंग कुछ आएगा। तो point zero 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 two point zero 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 two देखो एक ही ऑप्शन में ए वाले ऑप्शन में। तो answer will be your A चमक गया। चमक गया ए इज योर आंसर पूरा एग्जैक्ट कैलकुलेट करने कौन बोल रहा है भैया? तो आप बस देख लिया थ्री सिक्स ज़ीरो ज़ीरो से डिवाइड करना है तो डेसिमल के बाद कितने ज़ीरो लगाने पड़ेंगे? थ्री तब वो जाके टेन थाउज़ेंड होगा। फिर टू टाइम्स करने में आएगा तो point zero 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 two in fact point zero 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 ही एक ही ऑप्शन में है तो वही आपको डायरेक्ट पता चल जाएगा। तो आंसर इज योर यहाँ पर जो आप आंसर डालोगे that answer is your zero point zero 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 two eight done clear पक्का? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर मिनियन पेश किया जाए। Convert three days five hours and four minute into minute minute में कन्वर्ट करना है सबको। तीन दिन, पाँच घंटे, चार मिनट को मिनट्स में कन्वर्ट करना है। सेकंड्स में नहीं सेकंड्स में तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। ओ एम जी अपरंपार हो जाएगा फिर तो। चलो सो, कर लिया अटेम्प्ट पक्का? बनाना मिनियन की आवाज़ है ना? बड़ी क्यूट सी एकदम। बनाना चलो तो तीन दिन तीन दिन को पहले मिनट्स में कन्वर्ट करते हैं। देखो वैसे ही याद करो, सब चीज़ को मिनट में कन्वर्ट करते जाओ। तीन दिन को पाँच घंटे को चार चार मिनट तो मिनट में ही है। चलो देखो तो तीन दिन तीन दिन को पहले घंटे में कन्वर्ट करते हैं। तो एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं तो तीन दिन में three into twenty four hours घंटे में कन्वर्ट हो गया। अब किसमें कन्वर्ट करना है? मिनट में। एक घंटे में कितने? साठ मिनट्स होते हैं। तो इंटू सिक्सटी करोगे तो ये हो जाएगा minutes. Three day is equal to this much minutes. ठीक है? चलो। मल्टीप्लाई कर लो, कौन सा क्या जा रहा है। ठीक है twenty four into six six four सा twenty four carry two six two सा twelve thirteen fourteen one forty four zero. अब इसको थ्री से मल्टीप्लाई करना है, ज़ीरो। ठीक है, फोर थ्री सा twelve two carry one four three सा twelve and thirteen three carry one three one three and four. तो this one will be your four three two zero minutes. Done. तीन दिन। अब पाँच घंटे फाइव आवर्स फाइव आवर्स मतलब पाँच घंटे, हर घंटे में कितने सिक्सटी मिनट्स होते हैं? तो five into sixty five into sixty five six thirty तीन सौ मिनट्स डन और चार मिनट्स तो चार मिनट्स ही है, कोई कन्वर्जन नहीं करना। तो टोटल कितने मिनट्स हो गए? देखो ऐड करो four three two zero three zero zero और फोर सबको ऐड करोगे तो four two three three six and four तो four six two four minutes चार हज़ार छह सौ चौबीस मिनट्स मिल करके आपके बनेंगे तीन घंटे पाँच सॉरी तीन दिन, पाँच घंटे, चार मिनट्स। डन यही आंसर आया था। कितने लोगों को आया था बाबा ये आंसर?
बाबा जी, सॉरी बिग बॉस, बाबा नहीं बिग बॉस, ठीक है, ये आया था सेम। ऐसा अपन पहले बहुत बार क्वेश्चन कर चुके हैं। तीन डे को भी कन्वर्ट किया जिसमें चाहिए था, पाँच आवर्स को भी कन्वर्ट किया, चार मिनट को भी कन्वर्ट किया, बस, और फिर सबको ऐड कर दिया। अगर बोला होता इनको सेकंड्स में तो इन सब में सिक्सटी सिक्सटी से और मल्टीप्लाई करके फिर ऐड करते। यस, चलो next question and the last question for today, ठीक है, आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा। Three six zero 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 seconds को आवर्स में कन्वर्ट करना है, सेकंड्स को आवर्स में। सर ये तो वही पहले वाला क्वेश्चन जैसे हो गया, पहले सिक्सटी से डिवाइड करो थ्री सिक्स जीरो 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 को, सर जब आप सिक्सटी से डिवाइड करोगे तो मिनट बन गया, फिर और सिक्सटी से डिवाइड करोगे तो आर, दो जीरो ने दो जीरो को बेरहमी से मार डाला, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, सिक्सटी, सिक्स टेन जा सिक्सटी, तो टेन आवर्स, दस घंटे में तीन थर्टी सिक्स थाउजेंड सेकेंड्स होते हैं, दस घंटे में थर्टी सिक्स थाउजेंड सेकेंड्स होते हैं। क्लियर? डन? इजी था। चलो आगे बढ़े, चलो आगे क्या बढ़े, सर आपने प्रॉमिस किया था, ये आज का लास्ट क्वेश्चन है। चलो तो आज अपन इस चैप्टर को यहीं पर एंड करते हैं। नेक्स्ट क्लास में अपन पढ़ेंगे एरिया एंड वॉल्यूम के यूनिट्स। एरिया वॉल्यूम निकालना तो सिखा चुका हूं पहले ही, एरिया कैसे निकालते हैं, वॉल्यूम कैसे निकालते हैं, दोनों की यूनिट्स भी बता चुका हूं, मीटर स्क्वायर मीटर क्यूब, तो बस कन्वर्जन करना है। तो देर किस बात की, अगले क्लास में करेंगे जल्दी से, ठीक है। तो तब तक के लिए हंसते रहो, मुस्कुराते रहो भैया, और देखते रहो Sourabh sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।